हेलो मेरे दमदार gamers welcome back to my video. मेरा नाम है कोरस और आप देख रहे हैं KORAS GAMING। तो गाइस आज हम लोग लेके आ गए हैं clashofclans का एक दमदार गेम प्ले। तो आज हम लोग COC खेलने वाले हैं बहुत टाइम बाद, और भाई मुझे पता है आप लोगों का भी भाई जो सबसे पहला गेम होगा, पुराना जो मेमोरीज होंगी उनमें से भाई COC एक होगा, क्योंकि COC अपने टाइम का भाई सबसे पॉपुलर गेम था। इसके लिटरली उस टाइम जब एंड्रॉयड फ़ोन भाई इतना नहीं चलता था, क्रेज में नहीं हुआ करता था, तब भी भाई 500 मिलियन डाउनलोड थे। उस टाइम की बात है जब भाई लोगों के पास वो नोकिया के या माइक्रोमैक्स के, जो अब माइक्रोमैक्स के फ़ोन आते थे, मुझे भी याद है मैं अपने पापा के फ़ोन में खेलता था और मेरे घर में सिर्फ एक फ़ोन हुआ करता था क्योंकि पापा का था, तो मैं उसमें ये वाला फ़ो खेला करता था। उसके बाद भाई बहुत सारे उस टाइम तो हम लोगों ने बहुत आगे ग्रो की थी। उसके बाद मेरी आईडी चली गई थी, फिर मैं खेल नहीं पाया, तो अब मैं दोबारा से मतलब दूसरी आईडी बनाई, उसके बाद खेला, फिर मैंने इसको भी बंद कर दिया। अब मैं दोबारा से भाई खेलने लगा हूँ। और जो हमारे ग्रैंड आरपी जो जो देखता होगा उसको पता होगा कि जो ग्रैंड आरपी में जो हमारे दोस्त हैं आर्घा वगैरह लीडर है और जो जोरो वगैरह है, हम सब लोग सुनियो वगैरह सब लोग हम लोग इसमें खेलते हैं। हमारी जो क्लैन है, क्लैन क्या मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो गाइज, क्लैन में हमारा जो क्लैन है वो भाई यूट्यूब आर्मी नाम से, अगर आपको ज्वाइन होना है तो भाई सबसे पहले तो आप डिस्कॉर्ड ज्वाइन हो जाओ, हमारा ऑफिशियल डिस्कॉर्ड आ चुका है, तो उस पर आप जाओ, अपने आप को वेरीफाई करो, हमारी फैमिली का हिस्सा हो जाओ। उसमें हम लोग भाई ये सारे अपडेट्स ग्रैंड आरपी से रिलेटेड, अदर गेम से रिलेटेड सब देते रहते हैं, इन्फॉर्मेशन जिस पे भी डिस्काउंट्स वगैरह आते हैं सब कुछ हम बताते रहते हैं, ऑफर्स वगैरह सब आते रहते हैं। इसको सोचे थे नाम चेंज करें, पर अनफॉर्चुनेटली हम लोग नाम नहीं चेंज कर सकते, इसमें कहीं भी ऑप्शन नहीं होता है नाम चेंज करने का। होपफुली यार जो COC है अगर clashofclans देख रहा है तो भाई प्लीज़ ये चीज़ लाओ भाई, डायमंड देके या कैसे भी नेम चेंज कर सके एक बार, क्योंकि हमको अपना नाम चेंज करना है। ये यूट्यूब आर्मी ये एक्चुअली आर्घा का ही गिल्ड है, तो उसके में ही हम सब लोग ज्वाइन हो गए हैं। सात की है, ज़्यादा बड़ी नहीं है I know, पर जो हमारे अचीवमेंट्स है वो भाई बहुत ज़्यादा है। अब मैं दिखाता हूँ आपको, अचीवमेंट दिखाता हूँ। ये देखो हम भाई वॉर कैसे जीत रहे हैं भाई, ये आज की वॉर है, एक घंटे पहले की, ये दो दिन, चार दिन, छः दिन, आठ दिन, दस दिन, बारह दिन, पंद्रह, चौबीस, ट्वेंटी सिक्स डेज पुरानी भाई। ये देख लो आप कितनी भाई हम जीत रहे हैं। हाँ दो दो वॉर्स हम अभी तक हारे हैं बस, और बाकी सब जीती है भाई। ये देख लो और कितने कितने स्टार्स हैं, ये पुरानी वॉर्स हैं, forty four days, thirty five days, इतना तो टाइम हमें हुआ भी नहीं है, पंद्रह बीस दिन हुए होंगे वॉर्स की। अब मैं आपको, मैं आज आपको ये चीज़ बताने वाला हूँ, कुछ मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ और मैं कुछ दिखाऊंगा, क्योंकि हम लोगों ने भाई इसमें फोर्टी फाइव स्टार मारे हैं जो कि फुल स्टार होता है। हम लोगों ने भाई इसमें फुल स्टार मारे हैं क्योंकि हमारे जो बेसिस थे वो थे पंद्रह बेसिस थे, पंद्रह में हमारे फोर्टी फाइव स्टार मैक्सिमम आ सकते हैं, तो हमने फोर्टी फाइव स्टार मार के हम लोग ये वाला बेस जीते हैं। इससे पुराना वाला जो है अच्छे अटैक से जीते हैं, और हम लोग जो अटैक करते हैं उसमें तीन लोग भाई पावरफुल अटैक करते हैं। मैं इतना भाई अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मैं भी अच्छा कर लेता हूँ अटैक। बाकी जो गेमिंग हंगामा है जो आर्गा है वो भी बहुत प्यारे अटैक करता है, उससे आपको मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा, सिखाऊंगा।
कि कैसे भाई अटैक किया जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग इस पे चल लेते हैं और स्पेक्ट्रेट कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये रहा हमारा बेस और इसको हम लोगों को मानना है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होगे जो एयर डिफेंस है वो भाई यहाँ तेरह का है और ये बारह का है, ये भी तेरह का और दो बारह के हैं और बाकी दो तेरह के हैं। और भाई स्कैटर शॉट आप यहाँ देख ही सकते होगे चार लेवल के हैं भाई, खतरनाक है स्कैटर शॉट भी भाई अपग्रेड है और जो इन्फर्नो है वो भी भाई नौ नौ लेवल के हैं और भाई मतलब अच्छा डिफेंस है और जो ये है ये प्लस डिफेंस है। तो मैं आपको एक ऐसी स्ट्रेटेजी बताऊंगा, मैं आज आपको बेसिकली एक स्ट्रेटेजी मतलब बेसिकली दो स्ट्रेटेजी बताऊंगा। एक तो बताऊंगा लून अटैक वाला और दूसरा बताऊंगा इलेक्ट्रो ड्रैगन वाला जो अटैक होता है। इलेक्ट्रो ड्रैगन मैक्सिमम टाइम मैं यूज करता हूँ इलेक्ट्रो ड्रैगन अटैक। और जो ब्लिम्प अटैक होता है, ब्लिम्प अटैक में क्या होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ब्लिम्प अटैक ज़्यादातर वो उस बेस पे यूज़ किया जाता है जिसमें जो मेन मेन चीज़ होती है वो कंबाइंड और टाउन हॉल के पास होती है। जैसे ये वाला बेस हो गया, इसमें एक्चुअली थोड़ा दूर है, इतना भी पास नहीं है। मैं आपको दूसरा बेस दिखाता हूँ। इस वाले बेस में आप देख सकते होगे यहाँ पर चार एक्सबॉक्स हैं, इन्फर्नो भी है, दो एयर डिफेंस है और स्कैटर शॉट और टाउन हॉल। अगर हम यहाँ पर ब्लिम्प चार्ज करते हैं तो हमें ये पूरा पोर्शन, आप यहाँ तक ये वाला जो पूरा पोर्शन देख पा रहे होगे वो पूरा पोर्शन आपको मिल जाएगा भाई। और उसके बाद तो कुछ बचेगा ही नहीं। ईगल है, ईगल को भाई क्वीन से डाउन कर देना, बहुत इजीली डाउन हो जाएगा। और इसका जो रॉयल चैंपियन है वो भी अठारह की ज़्यादा की नहीं है, पर हाँ बुड्ढा है, बुड्ढा हेल्थ वो करेगा, बुड्ढा भाई खतरनाक पेलेगा, ठीक है। तो रॉयल चैंपियन इसकी ज़्यादा की नहीं है, रॉयल चैंपियन आप डाल दो अपनी, ये पेल देगी, ठीक है गाइस। इसने अटैक शुरू कर दिया और यहीं पर इसने ब्लिम्प डिप्लॉय कर दिया। अब जे ब्लिम्प से जो मैक्सिमम वैल्यू है वो लेके जाएगा। देखो इसने इनविजिबल डाला, दो क्लोन डाले और अब एक रेज डालेगा। हाँ रेज डाल दिया, अब थोड़ा वेट करेगा फिर इनविजिबल। इनविजिबल चार से पाँच सेकंड आप काउंट भी कर सकते हो और जब आप अटैक करोगे ना तो आपको मेमोरी आती रहेगी, मतलब याद रहेगा कि आप कितनी देर में करो, आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा। पर एक चीज श्योर रखना, अगर जहां भी आप इनविजिबल डालोगे तो आपके ट्रुप्स तो हाइड होंगे ही होंगे, साथ में जो डिफेंस होगा उसके पास में जो भी बिल्डिंग होगी वो भी भाई हाइड हो जाएगी। तो ये चीज का भाई आप लोग ध्यान रखना, आप टाउन हॉल पे मत डालना, टाउन हॉल ही हाइड हो जाए, थोड़ा साइड से आप डाला करो, ठीक है। तो इसने मैक्सिमम वैल्यू ले ली है, एक स्कैटर शॉट निकाल लिया, टाउन हॉल निकाल लिया, इन्फर्नो भी निकाल लिया, एक्सबॉक्स भी निकाल लिया, एयर डिफेंस भी भाई एक निकाल लिया। तो मतलब अच्छी वैल्यू निकाल दी। एयर डिफेंस का कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि ये ग्राउंड नहीं, हाँ इलेक्ट्रो ही कर रहा है, इलेक्ट्रो कर रहा है ये। और देखते हैं भाई आगे क्या होता है। पर मैं भाई क्वीन चार्ज करता हूँ मैक्सिमम चार्ज, ये क्वीन चार्ज नहीं कर रहा, मैं क्वीन चार्ज करता हूँ। पर क्वीन चार्ज में पता है क्या इशू रहता है, क्वीन चार्ज में भाई हमारा टाइम का बहुत इशू रहता है। टाइम का कसम से लिटरली गाइस बहुत ज़्यादा इशू रहता है, ठीक है। इसने कर दिया, इसने रेज अपने साथ नहीं लिया है, जो बुड्ढा की जो नई एबिलिटी है वो जो रेज की है वो नहीं ली है इसने, चलो कोई नहीं, देखते हैं भाई। देखो इसने पैका यहाँ से छोड़ दिया, क्वीन अपना कर ही रही है और जो पैका है वो जो डिफेंस है उसको भटका रहा है। C R C royal champion और भाई क्वीन भाई डिफेंस को क्लीन करने का इधर वाला एरिया साफ कर रहा है, ऊपर से भाई इलेक्ट्रो ड्रैगन साफ कर देने, और ऊपर भाई अब कुछ बचा ही नहीं है। बुड्ढे की एबिलिटी दे दी भाई, सब सेफ हो गए भाई। अब सिर्फ एक ये बचा स्कैटर शॉट, उसको भाई कोई नहीं पेल देगी। उसके पीछे भाई लून भी आ रहे हैं, दो लून हैं और आरसी मर गई। नहीं, हमारी रॉयल चैंपियन भी अभी बची है भाई, चालीस की रॉयल चैंपियन है। मतलब एक्चुअली इसने स्पेल यूज़ किया है ना आई थिंक हाँ इसने स्पेल यूज़ किया है। पर एक्चुअली स्पेल से इतना कुछ होता नहीं मतलब स्पेल भाई आपको यूज़ ही करना पड़ेगा क्योंकि इसका भाई ज़्यादातर सब चीज़ें मैक्स है और डिफेंस भी अच्छा था तो भाई स्पेल तुम्हें बूस्ट स्पेल यूज़ करना पड़ता है कभी कभी यार, होता है। बाकी इसके ट्रुप्स तो मैक्स है, इसने पागल ने फालतू में ये यूज़ किए तो ऐसे हमारा अटैक हो गया तो आप होपफुली आपको समझ में आया होगा। अब हम लोग दूसरा अटैक देख लेते हैं, इसी का जो इसने सेम आर्चर ब्लिम्प से ही किया है, आर्चर प्लस ब्लिम्प से किया है, उसमें आपको सुपर आर्चर सीसी में लेना पड़ती है और ब्लिम्प से चार्ज करना पड़ता है। पर ये ध्यान रखना, जैसे ब्लिम्प की हेल्थ कम हो, आपको जो एक इनविजिबल है वो पहले आपको डालना पड़ेगा, वरना भाई आपकी आर्चर मर गई तो सब खत्म है भाई, आर्चर पे ही सारा डिपेंड होता है। ठीक है, इसने इस साइड से फेंका है और यहाँ इसने टाउन हॉल देखा, मैंने कहा था कि टाउन हॉल इसने दो इनविजी इनविजी दो डाल दिए, ये बात भाई इसने थोड़ी गलत की थी। हाँ तो देखो जैसे इसका टाउन हॉल भी हाइड हुआ था तो सेम आपका भी हाइड हो सकता है, तो ये चीज़ का आप ध्यान रखना कि हाइड ना हो बिल्कुल। तो भाई यहाँ पर इसको जाइंट बम से पाला पड़ गया, पर इनने कोई नहीं भाई अच्छी वैल्यू निकाल दी भाई आर्चर्स ने। अब कुछ एक इन्फर्नो ले गया, नहीं इन्फर्नो भाई नहीं ले गया, स्कैटर शॉट भी नहीं लेके गया है, ईगल ले गया, मतलब ठीक निकाल दी भाई। टाउन हॉल ज़्यादा वो होता है, अटैकेबल होता है, तो टाउन हॉल की भाई ज़्यादा वो होती है, दिक्कत होती है, वरना तो कोई दिक्कत नहीं होती वैसे। तो इनने सारे हीरोज अपने साइड से पुट किए हैं इधर से। ये चीज़ ध्यान रखना, जब भी आप हीरोज पुट करो ना तो आगे एक ऐसी मैक्स हेल्थ वाला आर्मी रखा करो जो भाई पीछे वाली जो क्वींस वगैरह है और जो आरसी वगैरह है इनको भाई बचा सके। तो ये चीज़ भाई ध्यान रखा। जैसे अब स्कैटर शॉट पे आरसी आ गई, अब ये पूरा बेस खा जाएगी, आरसी ही खा जाएगी, लिटरली कह रहा हूँ, देखना। तो देखो इसने अपनी आर्मी इधर से छोड़ी है, वैसे अच्छी छोड़ दी मतलब, और इसके पास अभी तो भाई एबिलिटीज ही बची, पर हाँ इसके पास स्पेल नहीं है। ये चीज़ भाई सबसे डिसएडवांटेज होती है कि अगर आप ब्लिम्प चार्ज करते हो ना तो उसमें आपको जो स्पेल्स होते हैं वो भाई नहीं मिल पाते हैं। सारे स्पेल्स आपके ब्लिम्प चार्ज जो जो ब्लिम्प चार्ज करते हो, आर्चर को यूज करते हो, सुपर आर्चर्स को, उसमें ही सब चला जाता है। ठीक है, तो इसके पास ट्रुप ज़्यादा बचे नहीं है भाई, दिक्कत हो जाएगी। तो इसके पास सिर्फ तीन चार चार इलेक्ट्रो बचे हैं, वैसे अब कुछ बचा भी नहीं है भाई, अब कुछ है ही नहीं, खत्म कर दिया भाई बेस बंदे ने। और भाई ये क्लीन अप के लिए इसने पीछे से डाल दिए, बस हो गया कंप्लीट।
भाई देखा कितना इजीली हो गया। भाई आर्चर भाई तो भाई वरदान है, जो ब्लिम चार्ज है भाई वो बहुत तगड़ा है, अगर आप सही से करो। पर ब्लिम चार्ज में ये डिसएडवांटेज, आपने एक भी इनवी गलत डाल दिया भाई आर्चर्स खत्म, सारे स्पेल वेस्ट, कुछ नहीं बचेगा भाई, सब खत्म हो जाएगा। तो ये चीज का भाई बहुत अच्छे से ध्यान रखना ब्लिम चार्ज में। ब्लिम चार्ज की चाहे आप प्रैक्टिस कर लेना, लोगों से दोस्तों से चैलेंज लेना या खुद ही चैलेंज लेके खुद ही अटैक कर लेना उससे। अब देखो, अब यहाँ से करूंगा मैं अटैक। अब मैं किसके साइड से कर रहा हूँ मैं आपको पहले अपना दे देता हूँ। तो जो सूर्यवंशी है उससे मैंने अटैक किया है, कोरस, इन दोनों से मैंने अटैक किए हैं। और बाकी के जो बेस है इनने वन टू उड़ाए थे, थ्री फोर फाइव सिक्स, ये चारों बेस है ये मैंने उड़ाए। एक्चुअली अब इसने वन टू के उड़ाए, इसका भी एक रीजन है। इसका रीजन ये है, इसकी जो सीसी है वो मैक्स है, मेरी सीसी मैक्स आउट नहीं है। देखो आप, मेरी जो सीसी है वो भाई यहाँ पर मैक्स आउट नहीं है, मेरी अभी हो रही है, ठीक है। प्लस इसके पास जो ट्रुप्स है वो आगे के जो ट्रुप्स हैं ये वाले भी खुले हुए हैं, जो हीरोज पैड है वो भी इसके खुले हुए हैं, मेरे नहीं खुले हुए हैं। और जो मेरे पैड हैं वो जो कैंप है वो भी मेरा अपग्रेड हो रहा है, तो वो भी अभी मेरा अपग्रेड हो रहा है, तो इसलिए मैंने नहीं कर पाया, ठीक है। अब मैं आपको एक अटैक अपना दिखा देता हूँ कि मैंने कैसे किया अटैक। इसलिए इसने फर्स्ट दो पे किए हैं क्योंकि इसका जो कैंप है, कैंप भी भाई पूरा मैक्स है, मेरा भाई कैंप मैक्स नहीं है। और भाई तो इसलिए जो ट्रुप्स भी ज़्यादा ले सकता है, हीरोज़ भी इसके पास ज़्यादा अपग्रेडेड हैं मुझसे, और मैंने स्पेल वगैरह यूज़ नहीं किए थे, तो ये चीज़ भी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं, मैंने अटैक किया था, हम लोग रिप्ले देखते हैं और मैं पॉज कर देता हूँ और मैं आपको दिखा देता हूँ ये बेस है, ठीक है। अब इलेक्ट्रो ड्रैगन के लिए ये बेस भाई थोड़ा डिफिकल्ट होता है, जो थोड़े पास पास होते हैं ना डिफेंसेस बिल्डर, तो उसमें इलेक्ट्रो ड्रैगन का इजी होता है क्योंकि वो चार तक चार डिफेंसेस को एक बार में टारगेट करता है, पर जो अगर टाइल्स का गैप ज़्यादा हुआ तो वो कर नहीं पाता टारगेट। तो इसलिए तो इसमें भाई मैंने क्वीन चार्ज किया है, और क्वीन चार्ज कैसे किया वो आप मैं दिखाऊं। मैंने कंपार्टमेंट खाए हैं। देखो जब आप क्वीन चार्ज करते हो तो भाई आपको कंपार्टमेंट फोकस करने पड़ते हैं कि कंपार्टमेंट खाओ। यहाँ पर चार कंपार्टमेंट आपको दिख रहे होंगे, एक कंपार्टमेंट में भाई ईगल आर्टरी रखी है, बाकी के तीन में इन्फर्नो रखे हुए हैं जो कि मुझे निकालने हैं क्योंकि तीनों सिंगल है। अगर भाई ये बच गए तो भाई मेरे इलेक्ट्रो ड्रैगन खा जाएंगे ये लोग, ठीक है। तो ये चीज मुझे ध्यान रखनी है। और अब देखो, अब मैंने अटैक शुरू किया है, तो इधर से मैंने क्वीन चार्ज किया अपना, और मैंने जो एबिलिटी ली है वो दो हीलर्स ली हैं और चार हीलर्स अपनी इसमें रखी हैं। तो मैंने यहाँ क्वीन चार्ज किया है, मैंने बैलून्स फेंके हैं। बैलून्स में एक्चुअली एक गलती हो गई, मुझे एक फेंकना था, मैंने दो तीन फेंक दिए। मैंने इसलिए फेंका जाता है क्वीन चार्ज करते टाइम ताकि अगर कोई भी एयर सेकिंग माइन या एयर माइन लगी होगी तो उसको वो कर सके। और मैंने दूसरा बात मैंने इसलिए भी फेंके दो तीन ताकि मैं जो इन्फर सिंगल इन्फर्नो उसको डिस्ट्रैक्ट कर सकूँ। पर यहाँ पर भाई मेरे छः थे लून, छहों के छः निकल गए, मुझे तीन निकालने थे जिससे मैं डिस्ट्रैक्ट भी कर सकूँ और एयर सिकल माइन अगर वगैरह हो तो बच सके। ठीक है, तो मैंने यहाँ से क्वीन चार्ज किया था और इस साइड से मैंने अपनी फ्लेम फिंगर को यहाँ से मैंने डिप्लॉय किया। ठीक है, अब मेरा फोकस फ्लेम फिंगर को मैंने छोड़ दिया, किंग को मैंने वहां पर छोड़ दिया। किंग को छोड़ने का भाई इसलिए वो था क्योंकि मुझे फनल बनानी थी। अब देखो मुझे पूरा फोकस करना है अपनी क्वीन पे, क्वीन को नहीं मारना। अगर क्वीन मर गई तो यहाँ खत्म। जैसे ब्लिम्प में अगर सुपर आर्चर्स मर गए तो सब खत्म हो जाता है, वैसे यहाँ अगर क्वीन मर गई तो सब खत्म हो जाएगा। तो मुझे क्वीन पे अपना पूरा हंड्रेड परसेंट फोकस रखना है और अपनी भाई आर्मी भी छोड़नी है। आर्मी मुझे भाई डेढ़ मिनट से, जब आपका टाइम आपको तीन मिनट मिलता है उसमें आप डेढ़ मिनट से आपको अपनी आर्मी छोड़नी पड़ती है। तो ये चीज़ आप अपनी ध्यान रखा करो कि डेढ़ मिनट जैसे ही आपका बचा हो तो आपको अपनी पूरी आर्मी छोड़नी है। जैसे मैंने अपनी यहाँ से अपनी पूरी आर्मी छोड़ दी है। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, देखो ये दोनों कंपार्टमेंट क्वीन से ले गया मैं, एक क्वीन से ले गया और एक मैं फ्लेम फिंगर से ले गया। तो भाई मेरे जो पीछे के दोनों कंपार्टमेंट वो खत्म हो गए, आगे आगे के बचे। आगे में भाई एक ईगल है जो ज्यादा अटैक नहीं कर पाएगी क्योंकि मैंने वहीं से फेंका है, तो एक दो भाई शॉट मार पाएगी, तब तक भाई अपने जो इलेक्ट्रो ड्रैगन है वो सब खत्म कर देंगे। सीसी जो आरसी है, आरसी भी मैंने इसी साइड से फेंकी है क्योंकि ये रेंज में आ जाएगी तो भाई आरसी ज्यादा परफॉर्म कर पाएगी। ठीक है, अब देखो एयर डिफेंस अभी चारों बचे हैं, पर अभी देखना भाई जो फ्लेम फिंगर है वो इधर का एयर डिफेंस और, और स्कैटर शॉट, बाकी बल्कि दोनों एयर डिफेंस और एक स्कैटर शॉट खा जाएगा। इधर का ये वाली क्वीन इधर स्कैटर शॉट और एयर डिफेंस खा जाएगी, फिर कुछ बचेगा ही नहीं भाई। कुछ बचा है इसमें बताओ, एक सिंगल बचा है वो भाई ऐसे ही वो खा जाएंगे। अब देखो यहाँ से अटैक हो रहा है और क्वीन आप ध्यान रखो इधर से क्वीन ने खा लिया, एयर डिफेंस खा लिया और यहाँ पर अब मुझे एक वहां पर फ्रीज डालना पड़ेगा क्योंकि इसने एक को लॉक कर दिया इन्फर्नो ने। और यहाँ पर मेरा सीसी भी अच्छा काम कर दिया, देखो सीसी को फ्रीज कर दिया। यहाँ पर तीन इलेक्ट्रो बचे हैं और भाई मुझे देखो यहाँ से मैंने लून लिए थे ताकि मैं दोनों एयर डिफेंस को टेक डाउन कर सकूं और यहाँ पर मैंने फ्रीज डाल दिया जिससे मेरे जो एयर लून है वो आराम से जा सके। अब देखो मेरे पास रेज भी बचा है, दो रेज बचे हैं और एक भाई फ्रीजिंग बचा है स्वैग के लिए। देख रहे हो भाई कितनी पावरफुल स्ट्रेटेजी है। ये स्ट्रेटेजी भी मैं आपको सिखाऊंगा, ट्रुप्स भी बताऊंगा आपको भाई, वीडियो देखनी पड़ेंगी, सपोर्ट करो पहले मुझे, उसके बाद भाई मैं आपको पूरी स्ट्रेटेजी इसके आगे के भी बताऊंगा। मैं ज़्यादातर यही स्ट्रेटेजी यूज़ करता हूँ, इसमें थोड़े बहुत स्पेल्स को मैं मिक्स वगैरह करता रहता हूँ, चेंज करता रहता हूँ। बाकी भाई स्ट्रेटेजी जो होती है वो मैक्सिमम मैं यही यूज़ करता हूँ। तो गाइस होपफुली भाई आपको दो तीन स्ट्रेटेजी आज समझ में आई होंगी, कुछ डाउट्स क्लियर हुए होंगे, और भी कोई दिक्कत हो तो आप भाई नीचे कमेंट कर सकते हो। बाकी भाई अब मैंने गेम ये चालू C C clash of clans C O C कर दिया है स्टार्ट खेलना, तो अब इसकी भी वीडियोस आएंगी, पर आप लोगों को भाई थोड़ा सपोर्ट करना इस वीडियो पे ताकि भाई हमें पता चले आपको भी भाई सी COC की वीडियोस चाहिए। खैर गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye.